यहाँ फिल्में बनती हैं, यह खाली कैन्वस है जिस पर आर्ट डिरेक्टर एक नई दुनिया बनाता है, कभी रेगिस्तान, तो कभी ट्रेन की पट्रियां, कभी राजा महराजाओं के महल, तो कभी देशी बार, तो कभी कभी देश की किसी कोने में बसा हुआ गाओं। यह माया नगरी है, पात सो बीस एकड की जमीन पर बसी इस माया नगरी का शीला न्यास, 26 सितंबर 1977 में हुआ, और 30 अप्रेल 2001 को, इस चित्र नगरी को भारतिय सिनेमा के जनक श्री दादा साहिब फालके जी का नाम दिया गया, दादा साहिब फालके, जिन्होंने पहली भारत चंदर का निर्मान किया था, फिल्म सिटी में 16 एर कंडिशन स्टूडियोज हैं, जहां लगबग 2 लाक, जी हां भाई और बहनों, 2 लाक स्क्वेर फीट का कापेट एरिया है, रहे हैं वो, गाड़ी रोको, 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 अरे यहां नो एंट्री है भाई, बचाओ, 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 वेल्कम, ख्रोमा टेक्नीक का इस्तिमाल करके, फिल्म वेल्कम का ये दृष्ट भी यहीं फिल्माया गया था, क्रोमा और कम्प्यूटर ग्रैफिक्स जैसी टेक्नीक्स का इस्तिमाल, अब हमारी फिल्मों के लिए बाया हाथ का खेल बन चुका है, कैमरा के सामने आने वाले हीरो का कवाल तो आप हमेशा देखते ही हैं, अब हुनर देखिए, जो कैमरे के पीछे रहकर अपना हुनर दिखाते हैं, अब हमारे आट डारेक्टरस का हुनर आगे देखिए, ये घर वैसे तो केवल कुछ दिवा रहे हैं, मगर देखिए, फिल्म बागबान में ये घर क्या से क्या बन गया, और यहां सजी होली फिल्म बागबान की है। और यही लोकेशन बना स्कूल फिल्म सिंगहम में। फिल्म सिटी वो जादूई पिटा रहा है, जिसके अंदर से आट डारेक्टर की जादूई छड़ी क्या कुछ नहीं निकाल सकती। दोस्तों हमें तो इस गार्डन से बड़ी जिलसी है जियां, और क्यों नहों, अरे भाई, यहां कितने सारे स्ट्रग्लर्स काम मांगने के लिए चक्कर लगाते हैं। अपनी एक जलक परदे पर दिख जाने के लिए जिन्दगी दाव पर लगा देते हैं। और यह पेड़ पाउधें हैं के जिन्हें बिन मांगे ही सैक्रों फिल्मों में चांस मिलता है। बहुत से नर्देशकों ने हीरो हिरोन को नैनी ताल उटी कश्मीर शिमला ले जाने की बजा है। इन ही लोकेशन्स को नैनी ताल उटी कश्मीर शिमला बना डाला है। क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आप कहां खड़े हो सोचिए तो सही विश्वास नहीं हो रा न अरे ये वही लेख है तालाब जहां किंग खान ने देवदास बनकर डुपकी लगाई थी अब जाते जाते भगवान का आशिर्वाद ले लेते हैं हाँ भई जब भगवान का बुलाबा आता है ना तो आना बनता ही है आए दर्शन करते हैं मत्था टेकते हैं अरे भगवान तो कायब है हाँ वह इसलिए कि ये दुनिया का अकेला ऐसा मंदर है जहां हर दिन भगवान बदल जाते हैं देखिए ना कितने सारे देवी देवता देखे हैं इस मंदर ने यहां उपर वाले के भी कई रूप हैं जैसे कहीं अजान सुनाई देती हैं तो कहीं गुर्बानी सुनाई देती हैं यहां सच मुच मजभ नहीं सिखाता आपस में बैर रखना फिल्मों के साथ साथ यहां सीरियल्स भी बनती हैं फिल्म सिटी बहुत सारे सीरियल्स की बुनियाद है पौरानिक सामाजिक धारवाहिकों से लेकर कॉमेडी सीरियल्स तक ये महा भारत के जमाने का पेड़ है नहीं नहीं उस महा भारत के जमाने का नहीं पी आर चोपरा साव के महा भारत के जमाने का रियालिटी शो से लेकर कल के चानक्य से लेकर आज के कपिल तक रिजिनल फिल्म्स को फिल्म सिटी ने हमेशा सहायता की है डिसकाउंट रेट में सारे साधन उपलब्त करवाएं हैं गुजराती, नेपाली, मराठी, भोचपुरी हर रिजिन की फिल्में यहां बनती हैं और फिल्म सिटी रिजिनल फिल्मों के साथ डट कर खड़ी रहती है तो बहनावर भाईयों फिल्म स्टूडियों की इन दीवारों ने कितने सारे लोगों का स्ट्रगल से लेकर स्टार बनने तक का सफर अपने आँखों से देखा है उनकी निराशा, हताशा और काम्यावी का जशन भी देखा है और फिल्म सिटी का ये वादा है कि मनोरंजन का ये सिलसला चलता ही रहेगा बस तो इसी वादे के साथ अलविदा, गुडबाई, नमस्का